Welcome students. The topic of our lecture is Rivularia. Rivularia algae belongs to class Cyanophyceae, order Nostocales, family Rivulariaceae and genus Rivularia. Cyanophyceae class के इस मेंबर की हैबिटेट और मॉर्फोलॉजिकल फीचर पढ़ने से पहले हम इसके क्लासिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले Cyanophyceae क्लास, इसके क्या क्या करेक्टर है उसको हम देखते हैं। Cyanophyceae क्लास के बारे में हम जानते हैं कि ये इसको हम ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, नील हरित शैवाल कहते हैं और इसके अंदर क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होता है और C phycocyanin and C phycoerythrin phycobilins पाए जाते हैं। Cyanophyceae क्लास की जो मेंबर है उसकी सेल स्ट्रक्चर प्रोकैरियोटिक होती है और सेल वॉल जो है म्यूकोपेप्टाइड की बनी होती है। इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है और Cyanophyceae क्लास के मेंबर जो है उसकी जो रेंज ऑफ थैलस है वो सब तरह की होती है, unicellular, colonial, trichome form, coenobium form, सब तरह से जो है इसके मेंबर अलग अलग मेंबर जो है हर तरह की रेंज ऑफ थैलस जो है रखते हैं। जैसे यूनिसेलुलर फॉर्म की बात करें तो क्रूकोकस जो है यूनिसेलुलर मेंबर है। कॉलोनियल फॉर्म की बात करें तो ग्लियोकैप्सा जो है वो कॉलोनियल एल्गी है। ट्राइकोम फॉर्म में ऑसिलेटोरिया है, साइटोनीमा, ये ट्राइकोम फॉर्म में पाए जाते हैं। और सीनोबियम फॉर्म की बात करें तो मेरिस्मोपीडिया जो है वो सीनोबियम पैटर्न में पाया जाता है। तो ये जो है एक जनरल करेक्टर्स, डायग्नोस्टिक फीचर इस क्लास के। उसके बाद हम बात करते हैं ऑर्डर नोस्टोकैल्स की। नोस्टोकैल्स के बारे में हम जानते हैं कि ये लार्जेस्ट ऑर्डर है, इस Cyanophyceae क्लास का सबसे बड़ा ऑर्डर है और इसके अंदर जो एल्गी है वो फिलामेंटस होती है, मल्टी सेलुलर। कि इसके अंदर जो, जो एल्गी होगी वो फिलामेंटस होगी, मल्टी सेलुलर होगी और हिट्रोसिस्ट इसके अंदर सामान्यतः पाया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं रिवुलेरियसी फैमिली। रिवुलेरियसी फैमिली क्या विशेषता है कि इसके अंदर जो जेनेरा होते हैं वो यूनिसेरी, उसकी जो स्ट्रक्चर होती है, उसकी थैलस स्ट्रक्चर होती है वो कैसी होती है, यूनिसीरिएट और टेपरिंग ट्राइकोम होते हैं और उसके चारों ओर एक फर्म सीथ पाई जाती है और फॉल्स सेप्टा जो है वो भी इसके अंदर पाया जाता है, फॉल्स सेप्टा इसके अंदर पाया जाता है। तो ये इसका क्लासिफिकेशन। उसके बाद हम हैबिटेट की बात करें कि ये जो है कहाँ पाया जाता है, किस फॉर्म में पाया जाता है, तो हम देखते हैं कि ये कॉलोनियल फॉर्म, कॉलोनी में पाया जाता है और इसकी जो कॉलोनी होती है वो aquatic as well as terrestrial, कि ये दोनों ही फॉर्म में पाया जाता है, एक्वेटिक भी होता है और टेरेस्ट्रियल फॉर्म में पाया जाता है। और एक्वेटिक की बात करें तो एक्वेटिक दो तरह से, fresh water and marine water. Fresh water की बात करें तो हम फ्रेश वाटर में जो है Rivularia Free floating on water surface की जो वाटर बॉडीज़ है, पॉन्ड है, पडल्स है, लेक है, वहाँ पर उसमें जो है वाटर बॉडीज़ के पर उसकी सरफेस पर सस्पेंडेड फॉर्म में, फ्री फ्लोटिंग फॉर्म में भी पाए जाते हैं, या फिर कोई मैक्रोफाइट्स होते हैं, सबमर्ज प्लांट्स जो होते हैं उस पर अटैच रहते हैं, या फिर स्टोन से अटैच रहते हैं। तो इस तरह से ये फ्रेश वाटर फॉर्म में पाए जाते हैं। इसके अलावा जो है Rivularia की कुछ स्पीसीज जैसे Rivularia बुलेटा, Rivularia बुलेटा जो है मेराइन फॉर्म पाए जाते हैं, इसी को सागर तट के ऊपर आसपास पाया जाता है। तो ये एक्वेटिक एल्गी। इसके अलावा टेरेस्ट्रियल Rivularia की बात करें तो ये जो है नदी के किनारे रिवर बेड के आसपास जो है डैम सॉइल जो नम मिट्टी होती है उसमें जो है ये पाए जाते हैं। और अब हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं कि इसकी जो संरचना कैसी होती है। तो संरचना को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक colonial structure and trichome structure. ये कॉलोनियल स्ट्रक्चर, ये वाटर कोई सरफेस है, सबस्ट्रेट है, सबस्ट्रेट के ऊपर ये म्यूसिलेजिनस मास है और इस जिलेटिनस कॉलोनी में जो है बहुत सारे ट्राइकोम यहाँ पर Rivularia के लगे हुए हैं। और हम इसको हम आसानी से देख सकते हैं, कोई भी वाटर बॉडीज़ है या कोई वाटर टैंक जो है, वाटर टैंक के आसपास जहाँ भी टैप वाटर से जो है कोई वाटर गिरता रहता है और नीचे हम देखते हैं कि बहुत सारा म्यूकस, म्यूसिलेजिनस मास और ग्रीन एल्गी हमें नज़र आती है, ब्लू ग्रीन एल्गी नज़र आती है। उसमें जो है ये Rivularia और ग्लोट्राइकिया, साइटोनिमा आदि हमें आसानी से नज़र आते हैं। तो उस मास में ये जिलेटिनस मास में ये Rivularia हमें दिखाई देते हैं। इसकी कॉलोनी जो है वो मैक्रोस्कोपिक होती है, आसानी से जो है नेकेड आई से विजिबल होती है, हम आसानी से देख सकते हैं। और ये कॉलोनी जो है अलग अलग साइज़ और शेप की होती है, इसकी साइज़ कोई डेफिनेट नहीं होती है, कई तरह की इसके अंदर साइज़ और आकार आकृति के होते हैं। और इसमें जो कलर जो होता है इसका येलोइश ब्राउन, येलोइश ब्राउन, पीला भूरा रंग का जो है इसका इस कॉलोनी का कलर होता है। और ये कॉलोनी जो है थिक, डिस्कॉइड, स्फेरिकल, हेमिस्फेरिकल और इरेगुलरली लोब्ड, अनियमित रूप से जो है पालित होती है इसके स्फेरिकल, हेमिस्फेरिकल, यानी कई तरह की जो है इसकी कॉलोनी हो सकती है। और हर कॉलोनी में जो है बहुत सारे रेडियली अरेंज्ड ट्राइकोम पाए जाते हैं, रेडियली अरीय रूप से व्यवस्थित रेडियली अरेंज्ड ट्राइकोम कि ये कॉलोनी है, इसके अंदर रेडियली अरेंज्ड ट्राइकोम पाए जाते हैं। और ये जो ट्राइकोम होते हैं इस सेंट्रल पोर्शन में बहुत जो है ये जो है लूजली अरेंज्ड होते हैं, लेकिन जैसे जैसे पेरीफेरी की ओर चलते हैं, पेरीफेरी की ओर, वहाँ पर ये जो क्या होते हैं कि क्राउडेड फॉर्म में पाए जाते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो सेंटर में जो है, सेंट्रल पोर्शन में ये लूजली अरेंज्ड रहते हैं क्या ट्राइकोम, और पेरीफेरी पर जो है ये बहुत ही ज़्यादा डेंस जो है लेवल पर पाए जाते हैं।
और ट्राइकोम जो है कॉलोनी के अंदर, कॉलोनी के अंदर जो ट्राइकोम पाए जाते हैं वो कैसे रहते हैं कि म्यूसिलेजिनस मैट्रिक्स, एक सॉफ्ट म्यूसिलेजिनस मैट्रिक्स उसके अंदर रहते हैं और ये मैट्रिक्स जो है हर ट्राइकोम की सेल के द्वारा सीक्रेट की जाती है। कि जो कॉलोनी का जो जिलेटिनस मैट्रिक्स होता है वो मैट्रिक्स कहाँ से आता है, वो जो है ट्राइकोम की सेल होती है वो सीक्रेट करती है और उस मैट्रिक्स में जो है ये सारे सारे ट्राइकोम आपस में गूंथे हुए रहते हैं। उसके बाद जो है हम ट्राइकोम की बात करें, trichome whip like structure, straight और स्लाइटली कर्व्ड, स्ट्रेट और स्लाइटली कर्व्ड, एक चाबुक की तरह संरचना होती है। इस चाबुक होता है उसकी तरह इसकी संरचना हमें दिखाई देती है। तो थोड़ी सी जो है स्ट्रेट, सामान्यतः स्ट्रेट होती है या फिर हल्के से जो है मुड़ी हुई होती है। ये एक Rivularia की ट्राइकोम की स्ट्रक्चर, इस तरह से एक विप लाइक स्ट्रक्चर और इसमें जो है एक टर्मिनल एंड पर, बेसल एंड पर जो है हिट्रोसिस्ट और, और उसके बाद ये हेट्रोसिस्ट के आसपास की सेल ब्रॉड होती है और धीरे धीरे इसके अंदर टैपर होता जाता है, टैपरिंग सेल्स, और उसके बाद में एक डिस्टल पार्ट पर, डिस्टल एंड पर जो है ये सेल जो है एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है। तो इस तरह से एक चाबुक की तरह ही संरचना दिखाई देती है। Trichome broad at base, gradually tapers toward apex, कि यहाँ पर जो है ये जो है ब्रॉड है और धीरे धीरे यहाँ पर टिप की ओर टेपर होते जाते हैं और and terminate in a long colourless multicellular hair at the distal end, की जो है दूरस्थ सिरे पर, डिस्टल एंड पर जो है ये एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं। और हेयर भी जो है कैसा होगा, सामान्यतः स्ट्रेट होता है या फिर हल्का सा मुड़ा हुआ होता है, स्कर्व होता है। Meristematic zone present below hair, कि जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है उसके नीचे का ये पार्ट, यानी जो हेट्रोसिस्ट के ऊपर और हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो है, हेयर लाइक एपेक्स है, उसके बीच की जो सारी सेल्स है वो सेल क्या कहलाती है, मेरिस्टेमेटिक जोन कहलाती है, मेरिस्टेमेटिक जोन। और each trichome has its own mucilaginous sheath, trichome with sheath is called filaments. अब हम देख रहे हैं कि हर ट्राइकोम, हम जानते हैं कि कॉलोनी के अंदर जो म्यूसिलेजिनस या जिलेटिनस मैट्रिक्स होती है वो किसके द्वारा सीक्रेट होती है, हर ट्राइकोम की सेल के द्वारा सीक्रेट होती है। और यहाँ पर देखिए आप कि यहाँ पर चारों तरफ से सीथ पाई जाती है और सीथ, सीथेड जो, अ, स्ट्रक्चर होती है ट्राइकोम, उसको हम फिलामेंट कहते हैं, उसको फिलामेंट कहते हैं। और Rivularia के अंदर जो सीथ होगी वो सामान्यतः जो है मेरिस्टेमेटिक जोन और हेट्रोसिस्ट के आसपास वहाँ तक ही सीमित रहती है। आगे की ओर हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो हेयर, हेयर एपेक्स जो होता है वहाँ पर ये सीथ नहीं पाई जाती है।
और ये जो हिट्रोसिस्ट हमें दिखाई दे रहा है, ये हिट्रोसिस्ट एक सिंगल हिट्रोसिस्ट होता है कि Rivularia में केवल एक ही सिंगल और टर्मिनल हिट्रोसिस्ट पाया जाता है। और इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर सिंगल पोर या सिंगल पोलर नोड्यूल्स, जैसे कि एनाबिना होता है वो डबल पोलर नोड्यूल्स होता है, दो पोलर नोड्यूल्स होते हैं, लेकिन Rivularia के अंदर जो है एक सिंगल पोलर नोड्यूल्स पाया जाता है। और ये हिट्रोसिस्ट जो है स्पेरिक, जो शेप जो है स्पेरिकल, एलिप्सॉइडल या फिर सिलेंड्रिकल, अलग अलग इसकी शेप के होते हैं। और यहाँ पर एक खास बात और कि जो हेट्रोसिस्ट के पास एक एकाइनेट नाम की संरचना जो होनी चाहिए, वो एकाइनेट नाम की संरचना जो है, जो कि रिप्रोडक्शन में काम आती है, हेल्प करती है, वो स्ट्रक्चर यहाँ पर एब्सेंट होती है। ग्लियोट्राइका को हम देखें तो हेट्रोसिस्ट के पास में एकाइनेट एक जो है संरचना पाई जाती है और वो संरचना यहाँ पर एब्सेंट होती है, जो कि इसका एक रिमार्केबल फीचर है। और Rivularia के ट्राइकोम जो है कभी कभार जो है कभी कभी फॉल्स ब्रांचिंग शो करते हैं, इसके अंदर फॉल्स ब्रांचिंग पाई जाती है। तो ये इसकी जो है स्ट्रक्चर हुई कॉलोनी की और ट्राइकोम की। उसके बाद हम बात करते हैं सेल स्ट्रक्चर की, जो है Rivularia की कोशिका की संरचना किस तरह की होती है। अब हम ये देख रहे हैं कि जो सेल जो है बेसल और मेरिस्टेमेटिक रीजन, ये, ये जो बेसल पार्ट है और मेरिस्टेमेटिक रीजन, यहाँ की सेल क्या होगी, बैरल शेप्ड होगी और एज लॉन्ग एज ब्रॉड, की जो इसकी लेंथ और विड्थ जो है दोनों ही सामान्यतः बराबर होती है। कहाँ पर, बेसल रीजन और मेरिस्टेमेटिक रीजन। लेकिन जो hairy region, hair like apex जो है, वहाँ की सेल जो है लंबी होगी, उसकी लेंथ जो है, उसकी विड्थ जो है बड़ी होगी और वो सेल जो होगी वो कैसी होगी, बैरल शेप नहीं होकर के और सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर में हमें नजर आएगी। और Rivularia की सेल जो हम देखें तो उसको हम दो पार्ट में बांट सकते हैं, cell envelope and protoplasm. Cell envelope जो है उसका जो कवर है उसको फिर अगेन हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, sheath and cell wall. Sheath जो है ट्राइकोम को कवर कर किए रहते हैं और सेल वॉल जो है प्रोटोप्लास्ट को इनक्लोज किए रहते हैं। इसी तरह से जो प्रोटोप्लास्ट है वो दो पार्ट में बंटा रहता है, सेंट्रल पार्ट सेंट्रोप्लाज्म और पेरीफेरी पर जो है वो क्रोमोप्लाज्म। सेंट्रोप्लाज्म में जो है फोटोसिंथेटिक लेमिलीज, इसके अंदर फोटोसिंथेटिक लेमिलीज और साइनोफाइसियन ग्रेनुअल्स, ये इसके अंदर जो है सेंट्रोप्लाज्म में पाए जाते हैं। हालांकि हम जानते हैं कि जब हमने, अ, पिगमेंट, अ, प्लास्टिड स्ट्रक्चर पढ़ी थी एल्गल ग्रुप्स के अंदर, तो हमने ये देखा था कि Cyanophyceae क्लास के अंदर एक जो है मेम्ब्रेन बाउंड प्लास्टिड्स नहीं पाया जाता है, तो उसके अंदर जो थाइलेकॉइड्स होते हैं, जो डिस्क होती है, वो जो है इरेगुलरली डिस्ट्रीब्यूट रहती है। तो ये सारी जो है सेंट्रोप्लाज्म में रहती है और क्रोमोप्लाज्म जो है उसमें जो है वो क्या रहता है, सेवेंटी एस राइबोसोम वगैरह इसके अंदर पाया जाता है।
तो ये प्रोटोप्लास्ट स्ट्रक्चर और उसके बाद ग्रोथ हम देखते हैं Rivularia के अंदर ट्राइकोथैलिक ग्रोथ। और ट्राइकोथैलिक ग्रोथ का मतलब ये हुआ कि जो है कोई भी पर्टिकुलर जो प्लांट बॉडी जो होती है उसके एक निश्चित भाग के द्वारा, निश्चित पोर्शन के द्वारा अगर कोई ग्रोथ होती है तो उसको ट्राइकोथैलिक ग्रोथ कहते हैं। और इसमें जो है Rivularia के केस में जो है मेरिस्टेमेटिक जोन जो होता है, ये मेरिस्टेमेटिक जोन जो है उस मेरिस्टेमेटिक जोन की मेरिस्टेमेटिक सेल के द्वारा जो है ये ग्रोथ इसके अंदर होती है। तो ये ग्रोथ, उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन Rivularia के अंदर सामान्यतः जो है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के द्वारा ये मल्टीप्लाई होते हैं और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इसके अंदर सामान्यतः जो है हार्मोगोनिया द्वारा होता है। हेटेरोसिस्ट के द्वारा कभी कभार होता है, सामान्यतः नहीं होता है, लेकिन हार्मोगोनिया एक जनरल प्रोसेस है जिसके द्वारा ये वेजिटेटिव मल्टीप्लाई होते हैं। और ये इसकी स्ट्रक्चर, और जैसे ही हार्मोगोनिया का निर्माण होता है उस दौरान क्या होता है कि Rivularia का जो ट्राइकोम है उस ट्राइकोम का जो हेयर होता है वो हेयर वहाँ से हट जाता है, यानी ट्राइकोम से हेयर गिर जाता है। और उसके बाद क्या होता है कि भाई ये जो Rivularia का ट्राइकोम है और जैसे इसमें हार्मोगोनिया बनने का टाइम होता है उस वक्त क्या होता है कि इसका जो ये हेयर यहाँ से हट जाता है और मेरिस्टेमेटिक रीजन और हेटेरोसिस्ट इसके बीच का पोर्शन इसके अंदर रहता है। अब आप देखिए कि यहाँ पर जो वेजिटेटिव सेल्स जो है मेरिस्टेमेटिक जोन की, उस सेल्स में क्या हो जाता है, डीलिमिटेशंस हो जाता है, एक दूसरे से यहाँ से अलग होने लगती है। और डीलिमिटेशंस जो सेल होती है वो डीलिमिटेशन जो है उसमें क्या होता है कि सेल्स की सीरीज भी हो सकती है, सिंगल सेल भी हो सकती है या फिर दो सेल भी हो सकती है। तो इसमें जो है जैसे ये दो सेल नज़र आ रही है, इसके अलावा चार फोर सेल्स भी हो सकती है, सिंगल सेल भी हो सकती है। अगर टू सेल हार्मोगोन्स बने कि अगर यहाँ से जैसे ये दो टू सेल्स हार्मोगोन बन गया, दो कोशिकीय हार्मोगोन बन गया, तो हमारे सामने इस तरह की स्थिति है। और उसमें से क्या होगा कि जो लोअर सेल है वो लोअर सेल क्या करेगी, वो आगे चल करके हेटेरोसिस्ट बनाएगी और जो अपर सेल है वो सेल क्या करेगी कि इसके अंदर रिपीटेडली डिवीजन होगा, एक एक ही प्लान में यूनिसीरिएट ऑर्डर में डिवीजन होगा और वो जो आगे चल करके वेजिटेटिव डॉटर सेल्स बनाएगी। तो इसके अंदर जो है क्या होगा कि टू सेल्स हार्मोगोन्स में एक सेल जो है किसमें कन्वर्ट होगी, हेटेरोसिस्ट में कन्वर्ट हो जाएगी और दूसरी सेल्स जो है डिवाइड होकर के उसमें रिपीटेडली लगातार विभाजन होंगे, एक ही तल में विभाजन होंगे और वो आगे चल करके और एक वेजिटेटिव डॉटर सेल्स का निर्माण करेंगे। तो इस तरह से Rivularia के अंदर जो है हार्मोगोन्स के द्वारा या हार्मोगोनिया के द्वारा अल जो है कायिक जनन होता है। इसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है सामान्यतः नहीं पाया जाता, टोटली जो है एब्सेंट होता है। तो ये हमें जो है Rivularia की लाइफ साइकिल। Thank you.